गोर्खा अहित सर्हो परी और बहादर जवान, बुद्पूर सेनिकों, विदेशी दूतावास के प्रतिमिदी, सिविलिन करमचारी, उपस्तित अतितिगंद और मीडिया जगत के दोस्तों, जैहिंद सेना दिवस के अफसर पर बारेदर सेना के सभी रैंक्स, बुद्पूर सेनिकों, विदेशी दूतावास के प्रतिमिदियों, उपस्तित अतितिगंद और मीडिया जगत के साथियों को ते दिल से मेरी हर दिक शुब कामना है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि माननिय राश्टरपती एवा माननिय उप राश्टरपती और माननिय प्रदान मंतरी तथा माननिय रक्षा मंतरी ने भी इस शुब आफसर पर अपने शुब कामनाएं और बदाई के संदेश भेजे हैं सबसे पहले मैं इस शांदार परेड में हिस्सा लेने वाले सभी आफसर्ज, जेसियोज और जवानों को एक प्रभावशाली परेड के लिए हर दिक बदाई देता हूँ पुरुसका विजेताओं को और यूनिट साइटेशन प्राप्त करने वाले यूनिट्स को भी बहुत मुबारत बात शाबाश राष्ट को और सेना को आपके उपलोडियों पर अत्यंत करव है आज हम उन शहीदों को याब करते हैं जिन्होंने देश के रक्षा में वीर्गती प्राप्त की है उनकी शादत समझ देश और भारत असेना के लिए प्रेड़ना कसरोत है मैं उनके परिवारों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हम उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर हमेशा खड़े रहेंगे आज के शुब आफसर पर मैं भारत असेना द्वारत विक्सित एक इंडियन आर्मी मोबाईल एप को देश के नाम करता हूँ ये एप देश के नगरिकों को खास कर युवा पीड़ी को भारतिय सेना के बारे में विस्तरित जानकारी देगा पिशला वर्ष सेना के लिए बैद चुनिति पौर्ण राव उत्तरी सिमाओं पर चीन के साथ चल रहे तनाव से आप परिचित हैं देश के सिमाओं पर एक तरफा बदलाव की साजिश को मूठ तोड जवाब दिया गया मैं देश को विस्वाश दिलाना चाहूंगा कि गलवान की वीरों के शाहदत वियत नहीं जाएगी भारतिय सेना देश के संप्रोप्रता और सुरक्षा पर कोई आंच नहीं आने देगी हम बाचित और राजनेतिक प्रयासों से विवादों का समादान के प्रतिबद हैं लेकिन कोई भी हमारे धेरियों की परिक्षा करने की गलती ना करें स्थितिकों ने अंतरन में लाने के लिए भारत और चीन के बीच सीनियर मिलिटरी कमांडर्स की अब तक आठ वारता हो चुकी है म्यूच्वल और इक्वल सिक्रिटी के संदाद पर मौजूदा स्थिरी का हल निकाने के लिए हमारे प्रयास जारी रहेंगे बारी थंड और कटें परिस्तितियों के बाबजुद हमरे सेनियोकों का मनोगल उन परवत शिकारों से भी बहुत उंचा है जिसकी वो मुस्तेदी से रक्षा कर रहे हैं दूसरी तरफ नियंतरन रिका पर भी दुश्मन के हर नापा किरादे का करारा जवाब दिया जा रहा है पाकिस्तान आतिकवादियों को पना देने की अपनी अदर से लाचार है सीमापर प्रशेशन शिवरों में तक्रीबन तीन सो से चार सो आतिकवादी घुस्पेड करने की फिराक में बैठे है पिशले वाज सीस फायर वाइलेशन में 44 परसन बड़ोतरी हुई जो कि पाकिस्तान के नापा किरादों का सबूत है सरग पार से डोन्स और टैनल्स के दोआरा भी हत्यार के स्मगलिंग करने की कोशिश की गई नियंतरन रेका पर हमारे सक्री ऑपरेशन और मजबूत काउंटर इन्फिल्टरेशन ग्रिट से ना केवल को डुश्मन को भारी नुकसान हुआ बल्कि गुस्पेर के अनिक कोशिशों को नाकाम कर दिया गया पिशले वर सेना नियंतरन रेका और काउंटर रेरिस आपरेशन में दो सो से भी अधिक आतंकवादियों को मार गिराया इन प्रयायसों से जेहन के में नाकेवल हिस्सा के गटनाओं में काफी गिरावट आई है बल्कि आवान को भी आतंकवाद से राहत मिली है देश के उत्तर पूर्वी शेत्र में भी सुरक्षा स्तिती में सरान्या सुधार हुआ है रोएक्टिव आपरेशन के वज़े से पिछली साल तकरीबन 600 आतंकवादियों ने सरेंडर किया और साथ ही काफी मात्रा में हत्यार भी बरामद किये गए म्यानमार आदमी के साथ आतंकवादियों संकटों के खिलाब आपरेशन में भारी सफलता हासिल की है अंतरिक सुरक्षा के लिए सेना की तेनाती में की गई गटोती सुधारते हलोतों का सबूत है सेना और असाम राइफिल्स राजय सरकारों के साथ सन्युक रूप से देश की एक्टीस पॉलिसी को अकार दे रही है 21 सदी के चुनोतियों का सामना करना और यूट शम्ता बढ़ाने के उद्धश्य से सेना अदुनी की करन और पुनरगटन की दिशा में लगाता थोस कदम उठा रही है इमर्जन्सी और फास्ट्रेक्स कीम से जरिये हमने 38 स्कीम के अंतरगट लगबग 5000 क्रोर के हत्यार और समान की खरीदी की है इसके अलावा कैपिल प्रोक्यूर्मेंट के अंतरगट इस साल तक्रीबन 13,000 क्रोर के कॉन्ट्रेक्स को अंजाम दिया है सेना के बहुँ मुखी विकास के लिए विशेज ध्यान दिया जा रहा है जिसमें इंफिंट्री के लिए LMG, Light Special Vehicles तथा Personal Protective Gear, Mechanized Forces के लिए ICVs, Artillery के लिए Long Range Vectors, Engineers के लिए अत्यादोनिक Plant Equipment और Signals के लिए Communication Equipment शामिल है उबरती Technology जैसे की Artificial Intelligence, Blockchain, Quantum Computing, Unmanned Systems, Directed Energy Weapons और Swarm Don'ts के शेत्रों में भी देश के अग्रनी शिक्षा संस्थानों के साथ जैसे IITs इनके साथ काम जारी है अधनी की करन के इन प्रियासों के साथ Infrastructure में भी तेजी से सुधार हुआ है जो कि अपने आप में एक बड़ी उपलब्दी है सिना के अधनी के करन के ये प्रियास अधनिया प्रदानमंत्री के आत्मा निर्वर भारत की पहल का एक अबिन हिस्सा है मारती सेना मेक इन इंडिया के तहट 32,000 क्रोर के 29 अधनी की करन प्रोजेक्ट के पैचान कर चुकी है ट्राइवेट इंडिस्ट्री, MSME और अकैडमिया के साथ मिलकर सेना एक आत्मा निर्वर डिफेंस एको सिस्टम बनाने में मेत्वपूरन योगदान दे रही है इससे स्वदीशी टेकनोलिजी को बढ़ावा मिलेगा और इंपोर्ट्स पर हमारी निर्वरता कम होगी मुझे विश्वास है कि इन सब प्राइवसों के हम एक आत्मा निर्वर सेना का विकास कर पाएंगे मित्र देशों के साथ रक्षा सेयोग राष्ट सुरक्षा के दृष्टी से सेना का एक भैद मेत्वपूरन योगदान है पिश्वे वर्ष हमारे प्रक्षेशन संस्थानों में मित्र देशों के तीन हजार से भी ज्यादा अधिकारी और जवानों ने प्रशेक्षन प्राप्त किया इसके अलावा हमारे दस इंडियन मिलिटरी ट्रेनिंग टीम सेयोगी देशों के साथ हमारे संबन्दों के और बूर और भी मजबूत कर रहे हैं इसके साथ साथ मैं बताना चाहूँगा कि सन्यूप राश्टर पीसकीपिंग के तैथ हमारे 5300 से अधिक सेनिक 8 पीसकीपिंग मिशिन्ज में दुनिया के बैद कठेन इलाकों में अपने करतविय निश्टा से देश का नाम रोशन कर रहे हैं राश्टर निर्मान में सेना का सदर प्रमक योगदान रहा है इस साल सबसे महत्वपुरण योगदान COVID-19 से निपटने में देश को प्रयासों का अंजाम देना है सेना ने सबसे पहले देश बर में 12 स्थानों पर कारिंटिन फैसिलिटीज बनाई और विर्देश से एवेक्वेट होने वाले देश वासियों की देखबाल की देश बर में 113 मिलिटरी हॉस्पिटल्स में लगबग 12,000 COVID-19 बेड निर्दारित किये गए इन हॉस्पिटल्स में ना सिर्फ पोजी बलकि सभी नागरुका का भी इलाज किया जा रहा है दिल्ली सरकार को 15 एंबुलेंस देना और नरेला तता सरदार वल्लब भाई पटेल पोवेड हॉस्पिटल और अन्य कैम्पों के लिए मेडिकल टीम्स का सपोर्ट सेना का अन्य योगदान रहा है हमारे सेनेक हमारी ताकत है भारतिय सेना हमेशा अपने सेनेकों की जरूरतों और अकांक्षाओं के प्रती संबेदन शील है वर्ष 2020 में सेनेगों की कल्यान से संब्दित बहुत से कदम उठाए गए उतरी सीमा पर चल रहे ऑपरेशन स्नो लेपर्ड का नोटिविकेशन हुआ जिसे कैजूल्टी होने पर लिबरलाइस फैमली पेंशन्स वार इंजिलिर एलेमेंट और हायर एक्सगेशा सुनिक्षित किया जा सकेगा सबी जवानों को 15 कोर के अलाके से हवाई जहाज से ट्राविल करने के अनुम्बती दी गई है दश वर्ष के सिवा पूरी होने से पहले भी इन्वैलिर पेंशन का प्रावदान किया गया है 25 साथ से कम आयों के जवानों को भी एचारे मिलेगा और M.A.C.P. दिये जाने पर वेतन विद्धी के अनुसार बढ़ते हुए रेट पर C.I.L.Q. का अनुदान होगा सेनिक परावर परिवारों के कल्यान की दिशा में भी हमारे प्रयाज निरंतर जारी है रक्षा बनों की मित्यों पर सादारं पिंशन के एनाइंस रेक के लिए कम से कम साथ साल की सेवा के शर्थ को हटाया गया है बैटल कैजूल्टीज के बच्चों के लिए शिक्षा रियायत और रश्चियर यूद्स मारत पर बैटल कैजूल्टीज के नोके का सम्मान इस दिशा में उठाए गए कुछ कदम है इसके अलावा शॉर्ट सर्विस कमेशन विमेन आफसर्स को सेना में स्थाई कमेशन का अनुदान दिया गया है चुनी होई विमेन आफसर्स को आमी एवियेशन में हेलिकॉप्टर पाइलिट बनने के लिए इस साल जुलै से प्रक्षिशन दिया जाएगा CMP में प्रतम सो महिला सेनोकों का बैट ट्रेनिंग कर रहा है और में 2021 तक यूनिट जाने के लिए तियार हो जाएंगे भारतिय सेना में बढ़ती महिला शक्ति को मानेता देने के लिए आज एक स्पेशल फर्स डे कवर भी रिलीज किया जा रहा है बूतबस सेनोकों को निरंतर सपोर्ट देने के दिशा में डिरेक्ट रेट आफ इंडियन आमी वेटरिन्स ने पिछले वर्ष 18 लाग से अधिक वेटरिन्स को रेजिस्टर किया और लगबग 10,000 बेनिवेश्रीज को 21 क्रोर का लाब पहुंचाया है लगबग 5 क्रोर के पिंशन अरियाज एक्सर रिस्मिन और एनोके को दिये गए हैं मेज 2020 से बैटल केजिल्टीज के एने को को मिलने वाला एक्स वेशा 2 लाग से बढ़कर 8 लाग कर दिया गया है अब तक लगबग 1 लाग रिटाइरीज और 12,000 डिपेंडेंस को प्रदान मंत्री कौशल विकास योजना के तहित प्रक्षिशन प्रदान किया जा चुका है इसके अलावा पूरे देश में लगबग 56 लाग पूरीवी सेनिकों और उनके परिवारों को कौलिटी हेल्ट केर ECHS द्वारा प्रदान किया जा रहा है अंत में मैं आपरेशन और योद अब्यास में सहयोग के लिए भारती नौ सेना और भारती वायू सेना की सराना करता हूँ और उनको धन्यावाद देता है मुझे यकीन है कि आने वाले समय में तीनों सेनाएं संयोग दिन्स को अंजाम देकर यूद शेत्र में विज़े हासिल करेंगे देशवासें के दिलों में सेना का एक विशेश थान है सेना कर्तविय, वीर्ता और निस्वर्ता का प्रतीक है मुझे पुरा बरोसा है कि हम देश के इस विश्वास को कायम रखेंगे सेना दिवस के इस अफसर पर बारेते सेना एक बार फिर स्वयम को नाम नमशान के प्रती समर्पित करती है जैहिन करे और गोर्खा अवाज को मजबूत बनाए